नमस्टार साथियों, आपका मेले इस वीडियो चनल में स्वागत है, आज का विश्य है SMPs Power Supply, SMPs Power Supply सभी जगर फ्योग में होती है, सभी मुबाइल के Chargers में, बैटरी चार्जर सिस्टम में या कोई Power Supply जोटी मोटी होती है, ये लेट आपके चार्जर में या आपके टीवी के Power Supply सिस्टम में अधिकान सेगर में SMPs Power Supply का यूज़ के जाता है, तो आज का सब्जेक्ट जुड़ है SMPs Power Supply के सर्कुट का डिस्क्रिप्शन है, यहां प इसकी से DC Rectification होता है, यह oscillator circuit होता है, switching circuit में SMP Transmode होता है, inner rectification stage होता है, यहां पर यह काप्टो कपकर होता है feedback के लिए, यहां पर सबसे पहले यह इन दो 0.2.231 Tasty Supply देते हैं, जो की Fuge में जाती है, 2.5 MpR का Fuge है, अगर इस circuit में कोई प्रावलम आने के case में, यह Fuge Grown होता है, इसके आपने यह condenser C1, inductance L1 और inductance L2 यह जो है, line filter का काम करते हैं, यहां पर जब switching होती है, यह आप High Frequency का noise government होता है, उस noise को इस circuit से बहा सोर्च के साइबना जागे दे, इसके line filter काम करता है, इसके आपने यह D1, D2, D3, D4 यह 4 आयोड है, यह चार्ड अग मिलका के अब् यहां पर DC output मिलता है, यहां प्लस मिलता है, यहां मिलता है, यह 230 volt देने से, यहां पर 275 volt के आसपर DC मोलता है, इसके में MTC है, MTC को negative table check coefficient बोलते हैं, यह resistance की value पहले हाई राती है, जब current flow ने से गरम होता है, तो इसके value कम हो जाती है, यहां पहले filter condenser है, इसका आमें starting का filter condenser क करेंग को काम करना, और जैसे ही, करने से चार्ज हो जाता है, इसके value कम हो जाती है, यहां पर full voltage आ जाता है, इसके आगे, यहां पर main जो चीज है, यह transfer है, SMK platform बोलते हैं इसको, इसके primary coil है, यह secondary winding है, यह feedware winding है, तो जो additive supply आती है, यह primary winding के थूर, यहां से most short के drain में आती है, इसका source जो है, यह basing resistance के द्वारा, D to side to connect जाता है, जैसे ही power supply देर आन करते हैं, तो इस starting में, यह पूरा positive voltage यहां से यहां तकाता है, और इस 470K के resistance से, कि इस वाइन कि इसको बैसिं इसमें current flow होना चालो होती है, उससे इस वाइन के feedback पूर्ट जाता है, वो voltage and capture user के थूर आता है, और इसको बैसिं नहीं जी है, तो इसकी current increase होती है, जैसे maximum current आती है, उससे में यह feedback input जाना बन हो जाता है, तो current reduce होने चालो जाती है, यह MOSFET cut off हो जाता है, और इसकी जो current है वो इस circuit के थूर डिश्चार्ज हो जाती है, यह complete discharge हने के बाद में इसकी current जीरो होती है, फिससे यहां से feedback पूल्टे जाता है, और MOSFET फिससे connect करने चालो कर देता है, फिससे इसमें current फ्रो होती है, इस तरज यह on-off, on-off चलते जाता है, यह करिक 15,000 Hz के उपर में चलता है, जो पंदर जासा है कि इसकी frequency होती है approximately, यह primary winding में current जो है, on होती है, on होती है, आफ होती है, इसके करना से secondly winding में voltage पैदा होता है, इस voltage पूल्टेश डियाट के जहां rectify करते हैं, और यह filter condenser उसको filter करता है, यह आफ क्या है, कि कभी output voltage ट्रॉल्ट से जाधा हो जाए, तो उसको cut-off करने के यहां से feedback resistance दिया है, जो कि इस sub-to-coppler में जाता है, इसका voltage अकर ट्रल से जाता होगा, तो जेने डायक प्रनेक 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 से यहां से, यह voltage है, इस sub-to-coppler के जाता है, यह यह transistor इस circuit की speed को reduce कर देता है, तो voltage यहां का total voltage से कम हो जाता है, इसके अरावबा continuous running के time में भी, यहां से यह diode और यह condenser और यह resistance मिलके, यह पर कुछ positive voltage बनाते हैं, यह positive voltage is square के साथ में, इसके feedback voltage के साथ मिलता है, यहां से इसके थुरूश में आता है, और यह circuit है, इसका feed, जो source वादा portion है, यहांके resistance, यह resistance हो ज़ी कंट्र्ट जाहं से आता है, जो कि continuously इस transistor को control करता है, इसके दार इसकी most fed की जो gate है, इसका voltage control होता है, इसके कहां से continuously हमारे का constant 12 volt मिलता है, यह को transistor है, ऐसे control transistor का का काम करता है, यह वाला जो most fed है, सब्सक्राइब भी और दो अनुट है, यह रहा है क्यों से कौन का है, जो और आजुञगा है, यह रहा है के लिए करक्तितर काम करता है, तो हम आज़ने के लिए रहा है, प्रेशन की यह रहा है, निन इसक टैवले, वॉक्षरिण से काम करता है, और कभी बावफ है लॉस्ट बावफ हो रहा है sebelUM इसके मैं इसको बिक हम करें मालो हमायो कुछ को भी चरह काना हैH बावद हाँ होने से यह बावफ हैंहीं सलिघारसे बावफ होने स्थायोड से पराव लिए आपर जल सकता है इस transistor collector voltage को 18V से जागदना आजाने दे, क्योंकि यहां से डाले, और सपरे से डाले है, यह आप यह इस्टेट को जन्न डाइब दील आएंगे तो यहां का voltage 18 से भी जागदा हो सकता है, यो कि इस transistor को डिमेज का सकता है, पेस्ता असे, इसका main circuit हुआ, इसे main part जैसे की नगता है, यह आला line filter circuit, यह rectify circuit, यह switching circuit, यह आला output rectify circuit, यह apply feedback circuit, इस तरसी, इसके main sections हो जाते हैं, और इस अगर इस area में की फाल्ट होता है, तो उस case में, यह फूट चले काईगा, यह coil open हो जाती है, कभी कभी यह diode भी start हो जाते हैं, तो अगर फाल्ट आता है, इस चीज़ों को चेक करन से fault clear किया सकता है, और output side में जगल ही fault नहीं आता है, तो फाल्ट आने से यह diode जा सकता है, अगर कभी कभी यह आपको कपला भी चले जाता है, तो इसको चेक करके, इसको ठीक हो सकता है, इस तरसी यह complete circuit, यह मैंने explain का दिया हूँ, यह आपको यह diagram और circuit पसंद आता है, इसको प्रीज लाइक करिए, मिल चनल फर्स्ट नहीं आ है, तो मिल चनल को सब्स्राइब करिए, और bell icon भी प्रेस करिए, थैंक्यू वेरीमस, थैंक्स.